हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं कक्षा 12 का पाठ चार, जिसका नाम है विचारक, विश्वास और इमारतें। इसमें सांस्कृतिक विकास जो है ईसा पूर्व 600 ईस्वी से ईस्वी संवत 600 यानी कि 1200 वर्ष का अध्ययन करेंगे। तो उसका जो है पाठ का पहला भाग जो है हम आपके पास लेके आ रहे हैं। तो विश्व में उस समय जो है इस काल में बहुत सारे परिवर्तन आए, नए नए साम्राज्यों का निर्माण हो रहा था और ईसा पूर्व प्रथम सहस्त्राब्दी का काल जो है एक महत्वपूर्ण मोड़ माना जाता है विश्व के इतिहास में। और इसमें दुनिया भर में अनेक चिंतन हुए हैं, जैसे ईरान में जरथुस्त्र हुए, इसी प्रकार से चीन के अंदर खुंगतसी नाम के महान विचारक हुए और यूनान में तो काफ़ी सारे विचारक हुए, जैसे सुकरात, प्लेटो और अरस्तु, जो कि आज भी जिनके दर्शन शास्त्र के विद्यार्थी उनको अच्छे से परिचित होंगे। चौथा जो है कि भारत के अंदर भी उस समय कई महापुरुष हुए, जैसे महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध जैसे विचारक हुए, जिन्होंने अपने विचारों से उस समय के समाज को परिवर्तित कर कर दिया। तो ये महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध का क्या इम्पैक्ट रहा है हमारे जीवन पे, तो वो जो है यहाँ पर हम देख रहे हैं। तो उन्होंने जो है उस समय जीवन के रहस्यों को समझने का प्रयास किया, साथ ही साथ वे इंसानों और विश्व व्यवस्था के बीच जो रिश्ता था उसको भी समझने की कोशिश कर रहे थे कि क्या इंसान और विश्व को चलाने वाली जो व्यवस्था है, यानी कि जो ऐसी ईश्वरीय ताकत या कोई भी ऐसी चीज़ है, उसको वो समझ रहे थे। उसी समय में गंगा घाटी पर नए नए राज्य और साम्राज्य जैसे मगध और आदि उभर रहे थे और नए शहरों बन रहे थे और नए सामाजिक और आर्थिक जीवन में कई तरह के बदलाव आ रहे थे। तो ये मनीषी जो हैं उस बदलते हुए हालात को समझने की कोशिश कर रहे थे। उस समय भारत में वैदिक परंपरा जो है का बोलबाला था और यज्ञों की परंपरा थी, चिंतन, धार्मिक विश्वास, व्यवहार की कई धाराएं जो हैं प्राचीन युग से ही चली आ रही थी और वैदिक धर्म ही यहाँ का मुख्य धर्म था और समय के साथ साथ इसमें कई तरह की जो हैं त्रुटियां आ गई थी। तो पूर्व वैदिक परंपरा जो थी, जिसकी जानकारी हमें 1500 से 1000 ईसा पूर्व में संकलित किए गए ऋग्वेद से मिलती है। ऋग्वेद का काल 1500 से 1000 ईसा पूर्व में ये संकलित हुआ माना जाता है। तो ये काफ़ी प्राचीन परंपरा रही है। अब ऋग्वेद में जो मुख्य देव थे वो अग्नि, इंद्र, सोम आदि देव थे। इनकी जो स्तुति जो है ये यहाँ इनके ऋग्वेद के ऋचाओं द्वारा की जाती थी। अग्निदेव जो है ये आहुति को, यज्ञ की आहुति तो को जो है अन्य देवताओं तक पहुंचाने का काम करते थे। इंद्र जो है देवताओं के राजा थे और सोम जो है चंद्रदेव को कहा जाता था।
तो यज्ञों के समय जो है इन स्रोतों का उच्चारण किया जाता था और उसमें यज्ञ करने के पीछे उद्देश्य होता था कि लोग जो है इसमें मवेशी या और या दुधारू पशु या कृषि में काम आने वाले पशुओं की मांग करते थे अपने लिए जो है योग्य पुत्रों की और अपने स्वास्थ्य की और लंबी आयु के लिए यज्ञों में प्रार्थना की जाती थी। तो यज्ञों का उद्देश्य था सांसारिक सुखों को प्राप्त करना। तो यज्ञ जो है शुरू शुरू में तो सामूहिक रूप से किए जाते थे और काफ़ी जो है ऋषि मुनि आदि इकट्ठे होकर बड़ी मात्रा में यज्ञ किया करते थे और यज्ञ के जो है, लेकिन बाद में क्या हुआ कि एक हज़ार ईसा पूर्व से पाँच सौ ईस्वी के बीच में यज्ञ जो है वो घरों तक भी पहुँच गए और घरों में जो है इंडिविजुअल भी लोग घरों के मालिक इसको करने लगे। राजसूय यज्ञ और अश्वमेध यज्ञ का आपने ज़रूर नाम सुना होगा। ये जो है बड़े पैमाने पर जटिल यज्ञ हुए थे, इसे राजा महाराजा लोग किया करते थे और जैसे कि भगवान राम ने जो है अश्वमेध यज्ञ किया था और युधिष्ठिर ने जो है राजसूय यज्ञ किया था। इसी तरह से और भी बहुत सारे राजा महाराजाओं ने राजसूय यज्ञ किया था। तो यहाँ या राजसूय यज्ञ जो है युधिष्ठिर जो कि पांडवों के सबसे बड़े भाई थे उन्होंने किया था और भगवान राम ने चक्रवर्ती सम्राट बनने के लिए जो है अश्वमेध यज्ञ किया था, जिसकी कहानी आप लवकुश के माध्यम से भी जानते हैं कि किस प्रकार उन्होंने अश्वमेध यज्ञ का घोड़ा रोक लिया था। तो इस अनुष्ठान के लिए उन्हें ब्राह्मण पुरोहितों पर निर्भर रहना पड़ता था, क्योंकि मंत्रों आदि के द्वारा ही ये इसमें आहुतियाँ दी जाती थी। इस समय में संसार के आगे बहुत सारे नए प्रश्नों ने जन्म लिया। जो ये परिवर्तन हो रहे थे तो लोग जो है ये सोचने को मजबूर हो रहे थे कि जीवन का अर्थ क्या है और मृत्यु के बाद में भी क्या जीवन की कोई संभावना है। पुनर्जन्म के बारे में भी वो जानना चाहते थे, जीवन का मतलब क्या है, हम किस लिए संसार में आए हैं, मृत्यु के बाद भी क्या जीवन संभव है, या पुनर्जन्म के होता है या नहीं होता है, और होता है तो क्यों होता है, या शरीर के, के अंत के साथ ही ये सब कुछ समाप्त हो जाता है। तो इस तरह के प्रश्न जो हैं लोगों के मन में उठ रहे थे। आत्मा के अस्तित्व पर भी प्रश्न उठाए जा रहे थे कि क्या आत्मा होती है, अगर होती है तो वो क्या मृत्यु के बाद कहाँ जाती है, उसका क्या होता है, और पुनर्जन्म अगर होता है तो क्या वो अतीत के कर्मों के कारण होता है, यानी कि पहले के जो हमारे कर्म थे उनके आधार पर पुनर्जन्म निर्धारित होता है कि किस प्रकार से किस योनि में हमारे को जन्म लेना पड़ेगा या क्या जीव बनना पड़ेगा। और मृत्यु के पश्चात क्या होता है, क्या मृत्यु के बाद स्वर्ग नरक आदि की कल्पना, या मृत्यु के बाद जीवन है भी या नहीं है, या मृत्यु के बाद कहाँ जाना पड़ता है, इन सब बातों पे जो है जोरदार बहस और तर्क वितर्क हुआ करते थे। और ये आत्मा होने या ना होने के ऊपर भी विवाद हुआ करते थे। तो नए जो ये प्रश्न हैं उनमें पर ये मनीषी जो हैं अपना प्रकृति को समझने के लिए कई प्रश्न जो है होते थे और वो समझने के लिए अपने भावों को जो है इन तर्क वितर्कों द्वारा व्यक्त करते थे। और ये वैदिक परंपरा में बाहर के कुछ दार्शनिक या सवाल उठा रहे थे जो वैदिक परंपरा से बाहर थे, और वो कि सत्य एक होता है या अनेक होता है। तो इसके जो है सत्य का मतलब यहाँ ईश्वर से भी है और या यथार्थ से भी है। तो इसका मतलब ईश्वर एक है या अनेक हैं, या सत्य के कितने रूप हो सकते हैं, क्या सत्य सा-, सात्विक और एक ही होता है। तो इस तरह सत्य की खोज की जाने लगी और उसके ऊपर भी बहस हुआ करती थी। तो और लोग जो हैं यज्ञों के महत्व के बारे में भी सोचते थे कि इतने बड़े पैमाने पर यज्ञ क्या करना या ना करना, यज्ञों की उपयोगिता क्या है, और इसके ऊपर भी वो चिंतन करने लगे कि यज्ञों का महत्व निर्धारित किया जाए। और ये वाद विवाद और चर्चाएँ जो हैं जो हैं आगे काफ़ी बढ़ रही थी, क्योंकि उस समय जो है बौद्ध ग्रंथों में ऐसा उल्लेख आ रहा है कि चौंसठ प्रकार के संप्रदाय यानी के चिंतन सोचने समझने वाली अलग-अलग भाव विचारों वाली परंपराएं थी, चौंसठ संप्रदाय थे। और इन चौंसठ संप्रदायों में जीवंत चर्चाएँ हुआ करती थी और विवादों की एक झांकियाँ जो हैं यहाँ पर इन ग्रंथों में मिलती हैं। तो इन संप्रदायों के शिक्षक जो थे अलग जगह जगह घूम कर जो है अपने अपने दर्शन और विचारों को जो है लोगों को समझाने का प्रयास करते थे और सामान्य लोगों से तर्क वितर्क करके अपनी बात को सही ठहरा देते थे। तो ये चर्चाएँ जो हैं कुटागार शालाओं में होती थी। कुटागार शालाएँ जो होती हैं वो नुकीली छत वाली झोपड़ी होती है, जहाँ पर घूम ये घूमने वाले मनीषी जो थे, साधु संत जो, जो थे, इन नुकीली छत वाली झोपड़ी के अंदर जो है बैठकर जो है विवाद किया करते थे, यहीं वो ठहरते थे और इस प्रकार जो है आपस में जो है इनका शास्त्रार्थ होता था। और यदि एक शिक्षक जो है अपने प्रतिद्वंदी को जिसने उसने चुनौती दी है अपने तर्कों को से समझा देता था, अपनी बात को जो है समझा देता था, तो फिर जो हारने वाला जो होता था उसका प्रतिद्वंदी उसको तर्कों को समझ लेने के बाद अपने सारे अनुयायियों समेत जो है उनका शिष्य बन जाता था। ऐसा गौतम बुद्ध के बारे में कई बार इन ग्रंथों में पढ़ा है कि कई सारे अनुयायियों ने उन्हें चुनौती दी और बाद में जो है वो उनके ही शिष्य बन गए। तो इस तरह से ये संप्रदाय घटते बढ़ते रहते थे और शिष्यों की संख्या भी घटती बढ़ती रहती थी। अब ब्राह्मणवाद का विरोध किस प्रकार किया गया? ब्राह्मणवाद का विरोध जो है जैसे यज्ञ आदि करना और जो कर्मकांड थे उनके आधार पर इन्होंने जो है वेदों के प्रभुत्व पर भी इन्होंने प्रश्न चिन्ह लगाए कि सारा जीवन क्या वैदिक तरीके से या वेदों के द्वारा ही हमारा निर्धारित होगा। तो यज्ञों को जैसे हमने पहला चुनौती वो दी थी, तो गौतम बुद्ध ने कहा है कि अपनी दुर्दशा के लिए दूसरों को उत्तरदायी नहीं ठहराना चाहिए, क्योंकि व्यक्ति में जो है सुधार की आवश्यकता है, तो स्वयं को दोषी ठहराने से यह पता चलता है कि सुधार आरंभ हो गया। किसी को भी दोषी नहीं ठहराने का अर्थ है कि सुधार जो है संपूर्ण हो गया।
तो ये जो है गौतम बुद्ध के विचार थे और वो ये कहते थे कि जीवन से दुखों में मुक्ति का प्रयास हर व्यक्ति को स्वयं करना पड़ता है। उसके लिए किसी जो है उसको मुक्तिदाता की प्रतीक्षा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो स्वयं जो है मुक्ति प्राप्त कर सकता है और उसके लिए उसे स्वयं प्रयास करना चाहिए और हर व्यक्ति के लिए ये संभव है कि वो इस मुक्ति को पा सकता है। तो ये मोक्ष की प्राप्ति थी जो कि ज़रूरी नहीं है कि वैदिक तरीके से ही की जाए। तो उन्होंने वेदों के ऊपर जो है प्रश्न चिन्ह लगाए। तो यह समझ जो है ब्राह्मणवाद के बिल्कुल विपरीत थी कि एक व्यक्ति किसी भी धर्म या जाति या कहीं पर भी उत्पन्न हुआ हो, वो जो है अपने लिए जो है मुक्ति प्राप्त सकता है और अपने जीवन को जो है उस समय के हिसाब से सफल या सार्थक कर सकता है। तो ब्राह्मणवाद ये मानता था कि व्यक्ति का अस्तित्व उसकी जाति या लिंग निर्धारित करते हैं, यानी कि जाति के उच्च जाति वालों को जो है उनका जो है अच्छा होगा और निम्न जाति वालों की मुक्ति नहीं होगी, ऐसा उस समय का विचार रहा होगा। तो जैन धर्म का बारे में जो उस समय का एक प्रमुख धर्म था, ये छठी सदी ईसा पूर्व जब मैं जब महावीर वर्धमान का जन्म हुआ उससे पहले से ही भारत में प्रचलित था और जब महावीर स्वामी से पहले भी तेईस और शिक्षक हो चुके थे जिन्हें हम तीर्थंकर कहते हैं। तो ये तीर्थंकर जो थे तेईस इस पहले भी हो चुके थे। सबसे पहले तीर्थंकर जो थे वो ऋषभ देव जी थे। इसी तरह से ये परंपरा आगे चलती रही और पार्श्वनाथ जी जो है महावीर स्वामी से पहले तेईसवें तीर्थंकर हुए थे और उनके काफ़ी समय बाद लगभग 180 से भी अधिक साल साल के बाद जो है ये महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर बने थे। तीर्थंकर का मतलब है वे महापुरुष जो पुरुषों और महिलाओं को जीवन की नदी के पार पहुंचाता है, तो इसको जो है तीर्थंकर कहते हैं। तो महावीर स्वामी जो थे चौबीसवें तीर्थंकर थे। तो इनका जो महावीर स्वामी हैं, इनका जन्म जो है एक राजकीय परिवार में हुआ था। ये चौबीसवें तीर्थंकर जैसा हम पहले कह चुके हैं थे और आज से ढाई हज़ार साल पहले इनका जन्म ईसा से पाँच सौ निन्यानवे वर्ष पूर्व जो है वैशाली के गणतंत्र राज्य क्षत्रिय जो वंश में जो है कुंडलपुर में हुआ था। तो वैशाली के अंदर कुंडलपुर जगह है, वहाँ पर जो है महावीर स्वामी का ईसा से पाँच सौ निन्यानवे वर्ष पूर्व जो है इनका जन्म हुआ था। तो ये कुंडलपुर में जो है इनके जन्म स्थान पे एक भव्य मंदिर बना हुआ है। तो श्वेतांबर परंपरा, जो जैन धर्म में दो परंपराएं, दिगंबर और श्वेतांबर। श्वेतांबर परंपरा कहती है कि उनका विवाह यशोदा नाम की एक महिला से हुआ था, जिससे उनके प्रियदर्शनी नाम की एक पुत्री हुई, जिसका विवाह जो है बाद में युवा होने पर राजकुमार जमाली के साथ हुआ था। लेकिन दिगंबर परंपरा कहती है कि ये आजीवन ब्रह्मचारी रहे थे। तो ये जो है कुंडलपुर में इनका जन्म स्थान है महावीर स्वामी का, जहाँ पे एक भव्य मंदिर बना हुआ है। तो अब महावीर स्वामी ने का जो है तीस वर्ष की जब अवस्था हो गई तो उन्हें जो है संसार से विरक्ति हो गई और उन्होंने सारे राजकीय सुख राजकुमार का जीवन छोड़कर जो है संन्यास धारण कर लिया और।
इस तरह तीस वर्ष की अवस्था में गौतम बुद्ध की तरह वो भी घर त्याग कर, राजकीय सुख त्याग कर वो उन्होंने संन्यास ले लिया और आत्म कल्याण के पथ पर वो निकल गए। इस तरह से जो है एक राजकीय जीवन छोड़कर उन्होंने संन्यास का जीवन अपनाया। तो उन्होंने इसके लिए बारह वर्षों तक कठोर तपस्या की और इसके दौरान जो है उन्हें समाज के विभिन्न वर्गों द्वारा बहुत कष्ट भी पहुंचाए गए, लेकिन उसके बाद उन्हें कैवल्य प्राप्त हुआ। कैवल्य का मतलब होता है संपूर्ण ज्ञान, और कैवल्य प्राप्त करने के पश्चात समवंशरण ज्ञान में ज्ञान प्रसारित किया। समवंशरण वो जगह होती है जहाँ कैवल्य प्राप्त व्यक्ति जो है दूसरों के साथ जो है ज्ञान की चर्चा करता है। तो महावीर स्वामी ने इसके बाद धर्म प्रचार यानी कि अपने विचारों का प्रसार शुरू किया। बहत्तर साल की अवस्था में जो है पावापुरी नामक स्थान पर जो है इन्होंने मोक्ष की प्राप्ति की और जो है ये पावापुरी में इनका मोक्ष स्थल है जहाँ पर एक भव्य मंदिर बना हुआ है। और जिस दिन इनका मोक्ष प्राप्त हुआ था उस दिन जो है दिवाली का दिन था। तो जैन लोग जो धर्म में जो है दिवाली जो है इनके निर्वाण दिवस के रूप में मनाई जाती है। तो महावीर स्वामी के जन्म में जो है जन्म और उस के से लेके उनके अंतिम समय तक बहुत सारे अनुयायी उनके बने, जिनमें बिंबसार जो है मगध का सम्राट मुख्य इनका अनुयायी रहा है और कुनिक और चेटक भी इनके अनुयायी रहे हैं। तो इस तरह बड़े बड़े राजा भी इनके अनुयायी रहे थे। बिंबसार के बारे में कहा जाता है ये गौतम बुद्ध के भी अनुयायी थे और उन्होंने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। तो बिंबसार के ऊपर जो है जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों का ही प्रभाव रहा है। तो ये जैन धर्म की जो फिलॉसफी है या उसका दर्शन है वो ये मानता है कि संपूर्ण जो विश्व है वो प्राणवान है, यानी कि चाहे वो जीव है या निर्जीव है, उनके अंदर सभी के अंदर प्राण है। तो अलग सभी चीज़ों में उन्होंने जो है प्राण प्राण माना और इसको जो है मानते थे कि पत्थर, चट्टान, पानी आदि में भी जीवन मिलता है। तो यहाँ जो है चित्र में ये पांच जति बताई गई हैं। तो इनमें जो है जैसे पेड़ पौधे, पानी वगैरह में एक ज्ञानेंद्रिय, एक सेंसेस है, और ये शंख, वॉम वगैरह के अंदर जो है दो ज्ञानेंद्रियाँ बताई, और कीड़े मकोड़े के अंदर जो है तीन ज्ञानेंद्रियाँ, और यहाँ पर ये मकड़ी और मक्खी वगैरह इनके अंदर जो है चार ज्ञानेंद्रियाँ। इसी तरह से जो स्तनधारी जीव हैं और पशु पक्षी मछली वगैरह इनमें पांच ज्ञानेंद्रियाँ मिलती हैं। तो ये सभी के अंदर उन्होंने बताया कि ज्ञानेंद्रियाँ और वो सुख दुख का अनुभव कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा कि जीवों के प्रति हमें अहिंसा रखनी चाहिए, खासकर इंसानों, जानवरों, पेड़ पौधों और कीड़े मकोड़ों को नहीं मारना चाहिए। तो ये अहिंसा का सिद्धांत जो है ये जैन दर्शन का मुख्य केंद्र बिंदु है। तो अहिंसा का विचार उस समय जब साम्राज्य बन रहे थे एक नई बात थी, और उससे पहले ये बात किसी ने भी नहीं उठाई थी कि और जैन धर्म हिंसा के मामले में तो इतना कठोर है कि वो जो है।
पेड़ पौधों और को तो छोड़ो, पत्थरों तक में प्राणों की जो है बात करता है और किसी को भी मन कर्म वचन से कष्ट पहुंचाने का विरोध करता है। तो जैन मान्यता के अनुसार जो है जन्म और पुनर्जन्म का जो चक्र है वो कर्म के द्वारा निर्धारित होता है, यानी कि कर्म निर्धारित करते हैं कि आपका जन्म या पुनर्जन्म किस प्रकार का होगा, ऐसा जो है जैन धर्म की पुस्तकों में लिखा हुआ है। तो कर्म से मुक्ति, चक्र से मुक्ति पाने के लिए त्याग और तपस्या दो चीज़ों की आवश्यकता होती है और त्याग और तपस्या के द्वारा जो है कर्मों के चक्र से मुक्ति पाई जा सकती है। तो ये संसार के त्याग से ही संभव हो सकता है, यानी कि आपको जो है संसारिक सुखों का त्याग करके जो है ये जो है मोक्ष मिल सकता है। तो इसके लिए जो है उन्होंने बताया कि हमारे जीवन में ये नौ बातों की प्रमुखता बताई। पहला जो है ये है बंध। बंध का मतलब है चेतना, यानी आत्मा का कर्मों से बंधन, यानी कि आत्मा जो है वो कर्मों से बंधी हुई है, कर्मों के अनुसार बंधी हुई है। और संवर का मतलब होता है कर्मों के प्रवाह में बाधा, यानी कि वो कार्य जो हमारे कर्मों को रोकते हैं उनमें बाधा उत्पन्न करते हैं। आश्रव का मतलब होता है कर्मों का प्रवाह, तो फ्लो ऑफ कर्मास। और पाप जो है ये बुरे कर्मों के द्वारा अर्जित होता है और पुण्य जो है अच्छे कर्मों का फल कहलाता है। तो पाप और पुण्य की बात हुई। और अजीब जो नॉन लिविंग थिंग्स मानी जाती थी, निर्जीव वस्तुएं मानी जाती थी, और जीव जो हैं जीवित वस्तुएं थी। और कर्मों से संपूर्ण रूप से मुक्ति जो है वो मोक्ष, और कर्मों का नाश हो जाना निर्जरा कहलाता है। इन सबसे ऊपर जो उठ जाता है, इन सब पे ऊपर जो नियंत्रण पा लेता है, इन नौ तत्व हैं ये जैन धर्म के, और इनसे जो ऊपर उठ गया और इनसे हो गया उसे केवल्य प्राप्त हो जाता है, यानी कि संपूर्ण ज्ञान जो है उनको मिल जाता है। तो महावीर स्वामी पहले व्यक्ति थे जिन्हें केवल्य प्राप्त हुआ। और यहाँ आत्मा से मुक्ति का रास्ते जो हैं वो तीन बताए। पहला है सम्यक दर्शन, यानी कि राइट फेथ। तो ये स्वास्तिक के निशान के ऊपर इनका ये फिलॉसफी है, ध्यान है कि इनको इन तीन चीज़ों में बताया। तो ये है सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान। सम्यक ज्ञान का मतलब राइट नॉलेज, यानी कि सही ज्ञान जो है। और तीसरा जो है वो है सम्यक चरित्र, यानी कि राइट कंडक्ट। तो ये जो है सम्यक दृष्टि, यानी कि सम्यक दर्शन का मतलब सही दृष्टि होनी चाहिए, सम्यक ज्ञान यानी कि ज्ञान जो है वो सही होना चाहिए, और सम्यक चरित्र यानी कि चरित्र जो है वो उत्तम किस्म का होना चाहिए। ये तीन चीज़ें जब व्यक्ति में आ जाती हैं तभी वो अपने कर्मों के ऊपर नियंत्रण पा सकता है। तो चार स्वास्थ्य के चार भागों में ये चार चीज़ें बनाई गई। एक है हेवन यानी कि स्वर्ग, ह्यूमन यानी कि मनुष्य, एनिमल यानी कि पशु, और हेल यानी कि नरक। तो ये स्वर्ग नरक के और जीवित जीवन में जो मनुष्य और जीव हैं वो सभी इसके लिए प्रयास कर सकते हैं। मनुष्य ही नहीं बल्कि और जानवर भी जो हैं वो अपने कर्मों के द्वारा इन उच्च स्थानों को प्राप्त कर सकते हैं। तो ऐसा जो है जैन धर्म की फिलॉसफी यानी कि दर्शन है। तो इस तरह से स्वास्तिक के माध्यम से जो है इनके ज्ञान को समझाया गया है। लौकिक यानी कि सांसारिक सुखों से मुक्ति। तो मुक्ति के लिए जो है जैन के धर्म के अनुयायियों को विहारों में निवास करना अनिवार्य नियम बन गया था। जो जैन धर्म के के अनुयायी थे वो उनको विहार में एकांत में रहना पड़ता था क्योंकि संसार त्याग देना पड़ता था। तो जैन साधु और साध्वियों को पांच व्रत भी लेने पड़ते थे जिन्हें पंच महाव्रत कहा जाता है। तो ये पंच महाव्रत जो है ये दिखे पत्थर पे जैसे लिखे हुए हैं, ये जैसे है सत्य। सत्य का मतलब झूठ ना बोलना। एक है अहिंसा यानी कि किसी को कष्ट ना देना, हत्या ना करना। अचौर्य तीसरा है, इसका मतलब है चोरी ना करना, किसी से बिना पूछे कोई चीज़ ना लेना। चौथा है अपरिग्रह यानी कि ज़रूरत से अधिक धन का संग्रह नहीं करना अपरिग्रह कहलाता है। तो धन का अधिक संग्रह नहीं करना चाहिए, जितनी आवश्यकता हो उतना ही अपने पास रखना चाहिए। और किसी से बिना मांगे उसकी चीज़ ना लेना अचौर्य, किसी के प्रति जो है कष्ट ना पहुंचाना किसी को और हत्या ना करना ये अहिंसा, और झूठ ना बोलना ये जो है सत्य के लिए है। तो ये चार जो तत्व हैं और पांचवा जो तत्व है वो है ब्रह्मचर्य, जिसे अमृषा भी कहा जाता है। तो इस तरह से इन पांच व्रतों को उन्हें लेना पड़ता था। तो जैन धर्म का जो विस्तार जो है धीरे धीरे पूरे भारत में हो गया था और ये चारों तरफ फैलने लग गया था पूरे भारत में और वैदिक धर्म को चुनौती देने लग गया था। तो जैन विद्वानों ने आम लोगों की भाषा में के साथ साथ संस्कृत में भी, यानी कि प्राकृत और तमिल जैसी आम भाषाओं के अलावा संस्कृत में भी साहित्य का सृजन किया। कुछ पुस्तकें यहाँ दी गई हैं और सैकड़ों वर्षों में इन ग्रंथों की जो पांडुलिपियाँ हैं वो मंदिरों में से जुड़े हुए पुस्तकालयों में सुरक्षित रही, संरक्षित रही। इसके अलावा जो है जैन धर्म के अनुयायियों ने अपने तीर्थंकरों की जो है विशाल मूर्तियां जो हैं स्थान स्थान पर देश के पूरे उपमहाद्वीप में जगह जगह पर बनाई और जैन धर्म को जो है नया आधार दिया और जैन धर्म जो है शीघ्र ही लोकप्रिय धर्मों की श्रेणी में आ गया था भारत उपमहाद्वीप के अंदर। ये बाहुबली की मूर्ति है जहाँ का जो है मस मस्तकाभिषेक जो है जिनका बहुत ही फेमस है, मशहूर है और इसका जो है मस्तकाभिषेक बड़े धूमधाम से किया जाता है। तो बुद्ध जो हैं बौद्ध धर्म के को फैलाने वाले, जो बौद्ध धर्म जो विश्वव्यापी धर्म है उसके जो है बुद्ध प्रवर्तक थे। तो बुद्ध का जन्म जो है पाँच ईस्वी में पूर्व में हुआ था कपिलवस्तु नेपाल में, जबकि महावीर स्वामी का पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्व में हुआ था, यानी कि दोनों समकालीन थे। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था और सिद्धार्थ के पिता जो थे शाक्य जनपद के राजा थे और उनका नाम शुद्धोधन था और इनकी माता का नाम माया था, जो कि इनको जन्म देने के सात दिन के बाद ही मृत्यु को प्राप्त हो गई थी। तो इस तरह से गौतम बुद्ध की माता जो है इन्हें जन्म देने के कुछ समय बाद ही, सात दिन बाद ही इस स्थान अपने इस संसार को छोड़ के चली गई। तो इनका जो है पालन पोषण इनकी मौसी महाप्रजापति गौतमी के द्वारा किया गया। तो ये गौतमी का चित्र है जो इनकी उपमाता कहलाती थी, तो इनको उपमाता का दर्जा दिया जाता है। यही महा प्रजापति गौतमी इनकी पहली महिला शिष्या भी बनी थी। तो सिद्धार्थ का जो अर्थ होता है वो जिसने, उसका मतलब है जिसने अपना लक्ष्य प्राप्त कर लिया हो, सिद्ध जमा अर्थ। सिद्धार्थ का अगर हम संधि विच्छेद करें तो ये होता है सिद्ध जमा अर्थ, यानी कि जिसने अपना अर्थ यानी कि लक्ष्य सिद्ध कर लिया हो। तो इस तरह से सिद्धार्थ जो है इनका नाम था और इनकी कुंडली देखकर बचपन में ही ये भविष्यवाणी कर दी गई थी कि ये या तो बड़े महान राजा बनेंगे या बहुत बड़े संत। तो इनके ये संत ना बन जाएं, इसीलिए इनके पिता ने जो है इन्हें शुरू से ही राजकीय सुखों के अंदर रखा। लेकिन देवव्रत जो इनके भाई थे उनके साथ जो है आपने हंस वाली कहानी जो पढ़ी होगी कि किस तरह से देवव्रत ने हंस को घायल कर दिया और सिद्धार्थ ने उस का उपचार किया, और वो ये वाली कहानी आप बचपन में पढ़ चुके हैं कि हंस किसका नाम की कहानी है। तो सिद्धार्थ के अंदर जो है बचपन से ही दया भावना कूट कूट कर भरी हुई थी और धीरे धीरे जो है वो गौतम बुद्ध जो थे इस संसार के उस समय के प्रभावशाली शिक्षकों में जिनकी गिनती होती थी, और बौद्ध धर्म जो है इनके वजह से जो है मध्य एशिया होते हुए चीन, कोरिया, जापान, श्रीलंका से समुद्र पार म्यांमार, थाईलैंड और इंडोनेशिया में भी फैल गया। मध्य एशिया में ये सिल्क रूट यानी कि रेशम मार्ग के द्वारा जो है फैल जो गया था और फिर वहाँ से होते हुए ये चीन, कोरिया और जापान में गया और श्रीलंका में जो है अशोक के प्रयासों से महेंद्र और उनकी बहन जो थी उन्होंने जो है ये पहुंचाया और म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया में भी ये धर्म जो है चारों तरफ पहुंच गया। ये जो है इनका हार्टलैंड है, यानी कि जो है जैन बौद्ध धर्म का जो है हृदय केंद्र है। तो ये इस तरह से मध्य एशिया होते हुए चीन गया और चीन से फिर ये जो है वहाँ से कोरिया और जापान में भी फैल गया और वहाँ इसके अलावा थाईलैंड, इंडोनेशिया आदि देशों में भी ये धीरे धीरे म्यांमार यानी कि वर्मा जो कहलाता था आजकल म्यांमार कहलाता है, वहाँ पर भी ये धर्म फैला। इस तरह से ये उस समय के ज्ञात विश्व के अधिकतर भागों में इसके जो तीनों संप्रदाय थे, उस समय के महायान, हीनयान और वज्रयान, तीनों संप्रदायों ने अलग अलग स्थानों पर फैलाया। उसी के हिसाब से इस नक्शे में रंग दिए गए हैं, लाल, हरा और नीला, तीनों उन तीनों संप्रदायों के लिए दिखाए गए हैं। तो बुद्ध की जो शिक्षाएँ हैं, इनका संकलन जो है बुद्ध के जीवन काल में नहीं हुआ, उसके सौ वर्ष के बाद जो है इनके गौतम बुद्ध के निर्वाण प्राप्ति के सौ साल बाद जो है इनका संग्रह किया गया और उनका जो है जानकारी को इकट्ठा करके सौ वर्ष बाद जो है पुस्तकों के रूप में, पांडुलिपियों के रूप में लिखा गया। तो ये जो है गौतम बुद्ध के प्रचार, धर्म प्रचार में बाद में बहुत काम आई। तो महान धर्म उपदेशक की याद को बनाए रखने के लिए ये जो है लाइब्रेरीज इन्होंने बनाई और उसमें बहुत सारी पुस्तकें उन पे लिखी गई। तो सिद्धार्थ बुद्ध किस तरह से बने, तो जो मैंने जैसे पहले बताया कि उनके पिता जब उन्हें ये तपस्वी ना बन जाएं इसलिए उन्होंने सांसारिक सुखों में उन्हें रखा, लेकिन एक बार उन्होंने अपने रथ का रथकार यानी कि रथ चलाने वाले को मना लिया कि उन्हें शहर घुमाने ले जाए। तो बाहरी दुनिया की ये उनकी पहली यात्रा थी जो कि बहुत ही पीड़ादायक रही और उन्हें वास्तविकता का ज्ञान हुआ। तो उन्होंने एक वृद्ध व्यक्ति को देखा, एक बीमार व्यक्ति को और एक लाश को देखा, तो उन्हें बहुत सदमा लगा। तो उन्होंने देखा कि एक जो है बीमार व्यक्ति है जो खाट पे लेटा है और एक बूढ़ा व्यक्ति है जो सीख ठीक से चल भी नहीं सकता, जिसकी कमर झुकी हुई है और लाठी लेकर वो चल रहा है, और एक जो है लाश भी देखी जिसमें उनके उन्हें लगा कि ये मृत्यु को प्राप्त है। तो यानी कि जीवन के निरर्थकता जो है वो उनकी समझ में आई कि ये जीवन जो है इसका अंत निश्चित है। तो उन्होंने जो है इसका ये देखकर गहरा सदमा लगा और उन्होंने जो है जीवन का अर्थ ढूंढने की कोशिश की। और इसी उन्होंने ये माना कि जी जो ये सुंदर शरीर हमारे को मिला है इसका क्षय और अंत जो है ये निश्चित है, और ये क्षय बीमारी के द्वारा भी हो सकता है और बुढ़ापे के द्वारा भी। इसके अलावा इसका अंत जो है वो मृत्यु की कारण हो सकता है। तो इसके अलावा वो जो है इन सब कारणों का उपाय सोचने लगे कि हमारे को ये सब क्यों हो रहा है। तो इससे उनके अंदर एक बेचैनी उत्पन्न हो गई। इसके अलावा उन्होंने एक ऐसे व्यक्ति से भी मिले जो जिसने अपना घर त्याग दिया था, और वो सन्यासी को देखा जो बुढ़ापे और बीमारी के और मृत्यु की जिसे उसे कोई परेशानी नहीं थी और उसने शांति प्राप्त कर ली थी। तो इस सन्यासी से मिलने के बाद उनके मन में ये बात आई कि अगर शांति प्राप्त करना है तो संसार को त्याग देना ज़रूरी है। तो सिद्धार्थ के मन में ये विचार आने के बाद उन्होंने निश्चय किया कि वो सन्यास का रास्ता अपनाएंगे और उन्होंने जो है अपना परिवार जो है महल त्याग दिया। यहाँ चित्र में दिखाया गया है कि वो सोते हुए अपने पुत्र और पत्नी को छोड़कर जो है रात को घर से छोड़ के चले गए थे। तो सिद्धार्थ ने साधना के कई मार्गों का अन्वेषण किया, कई तरीके से उन्होंने साधना की और भूखे प्यासे रहकर कठोर तपस्या भी की, जिसके कारण चलते वो जो है मरते मरते भी बचे थे। तो इसके बाद उन्होंने ये निश्चय किया, ये इस तरह से शरीर को त्याग देना अतिवादी तरीकों से, यानी कि एक्सट्रीम जो तरीके हैं उनको त्यागना ठीक है, और सांसारिक सुखों के बीच में भी रहने के बजाय एक मध्यम मार्ग अपनाना चाहिए, यानी कि बीच का मार्ग उन्होंने तरफ उन्होंने बताया कि मध्यम मार्ग के रास्ते से जो है हम जो है ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है सिद्धार्थ ज्ञान प्राप्त करके गौतम बुद्ध हो गए और इस तरह से बुद्ध जो है बने। और उसके बाद उन्होंने बुद्ध अर्थात ज्ञानी व्यक्ति, बुद्ध का मतलब है ज्ञानी व्यक्ति के नाम से वो जाने गए क्योंकि उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। तो बाकी जीवन उन्होंने धर्म और सम्यक जीवन यापन की शिक्षा लोगों को दी। तो ये अपना धर्म प्रचार में इसके बाद उन्होंने बिताया। तो ये सम्यक का मतलब होता है संतुलित, तो संतुलित यह जीवन यापन के तरीके उन्होंने बताए। तो बुद्ध की शिक्षाएं क्या थी, इनकी चर्चा करते हैं। तो बुद्ध की शिक्षाएं जो हैं वो सूत पिटक में दी गई कहानियों के आधार पर पुनर्निर्मित की गई थी। त्रिपिटक जो हैं उनमें सूत पिटक में जो है कहानियाँ दी गई हैं। तो कुछ कहानियाँ उनमें उनको अलौकिक शक्तियों का वर्णन किया गया है कि गौतम बुद्ध में बहुत सारी अलौकिक शक्तियाँ थी और लेकिन जो है उन्होंने कभी भी इन अलौकिक शक्तियों का प्रयोग नहीं किया। दूसरी कथाएं यह दिखाती हैं कि बुद्ध ने जो है लोगों को विवेक और तर्क के आधार पर समझाने की कोशिश की, ना कि चमत्कार दिखा के। तो एक कहानी ऐसी आती है कि जब एक मरे हुए बच्चे की शोक शोकाकुल माँ जो है गौतम बुद्ध के पास आई और उसने अपने बच्चे को जीवित करने के लिए कहा, क्योंकि उसने सुन रखा था कि गौतम बुद्ध में अलौकिक शक्तियाँ हैं। तो उन्होंने जो है बच्चे को जीवित करने की प्रार्थना ये तो स्वीकार कर ली, लेकिन उससे ये कहा कि ऐसे घर से भिक्षा मांग के लाओ जहाँ पर कभी भी जो है किसी की मृत्यु ना हुई हो, तो मैं इस बच्चे को जीवित कर दूंगा। वह महिला जो है हर घर में गई और उसे ऐसा कोई भी संसार में घर नहीं मिला जहाँ कभी ना कभी किसी की मृत्यु ना हुई हो। ये सोचकर उसके देखने के बाद उसके स्वयं ही बात समझ में आ गई कि मृत्यु तो अवश्य भावी बात है और वो होकर रहेगी, इसके लिए शोक करना व्यर्थ है। तो ये कथाएं जो थी आम जनता की भाषाओं में रची जाती थी, इसलिए उनको जो है ये आसानी से समझ में आ जाती थी, चाहे वो किसी भी श्रेणी का व्यक्ति हो, किसी भी तरह का अनपढ़ हो या पढ़ा लिखा हो, सबको समझ में आ जाती थी। तो बौद्ध दर्शन क्या था? तो बौद्ध दर्शन जो है उसका मार्ग है अष्टांगिक मार्ग। तो अष्टांगिक मार्ग जो है उन बौद्ध दर्शन में कहा गया कि विश्व जो है अनित्य है, यानी कि स्थायी नहीं है और लगातार बदलता रहता है। और यह जो है आत्मा विहीन है, क्योंकि यहाँ कुछ भी स्थायी या शाश्वत नहीं है। तो ये जो है उसका मेन आधार था बौद्ध धर्म का। तो इस क्षण भंगुर दुनिया में दुख मनुष्य के जीवन का अंतर्निहित तत्व है। तो ये तो होकर मिलना ही है। ये दुनिया क्षणभंगुर है, यानी कि एक क्षण की है और दुख से भरी हुई है। तो इसीलिए जो है घोर तपस्या और विश्व विषय आसक्ति, यानी कि सांसारिक सुखों में जो हमारा ध्यान रहता, आसक्ति रहती है, उसको छोड़कर बीच का मध्यम मार्ग अपनाकर मनुष्य जो है दुखों से मुक्ति पा सकता है। तो उन्होंने कठोरता की बजाय मध्यम मार्ग को अपनाया, ये अष्टांगिक मार्ग बताया। और वो अष्टांगिक मार्ग है सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्म, सम्यक जीविका, और इसके छठा जो है सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति सातवां और सम्यक समाधि आठवां। तो इस तरह से ही अष्टांगिक मार्ग जो है उन्होंने बताया। तो यहाँ जो है सम्यक वाणी का जो मतलब है वो है कि झूठ ना बोलना, कटु वचन ना कहना, चुगली ना करना, निरर्थक बातचीत ना करना। इसी तरह से सम्यक कर्म जो है वो, वो जो है किसी प्राणी की हत्या ना करना, दूसरे की वस्तु ना चुराना, व्याभिच-, व्यभिचार ना करना, बुरे काम ना करना, मादक पदार्थों का सेवन ना करना और ब्रह्मचर्य का पालन करना। तीसरा जो है सम्यक आजीविका, यानी कि वो किसी को धोखा दिए बिना या नुकसान पहुंचाए बिना धन कमाना। तो ये तीन शील हैं और सदाचार की श्रेणी में आते हैं। तो बाकी जो हैं तीन गुण जो हैं समाधि के अंदर आते हैं और समाधि का मतलब है मन को वश में करना। ये पहले तीन जो हैं तत्व जो हैं वो सदाचार की श्रेणी में हैं, सम्यक वाणी, सम्यक कर्म, सम्यक आजीविका। और समाधि जो यानी कि मन को वश में करना। तो सम्यक व्यायाम जो है पहला है इसमें। तो सम्यक व्यायाम का मतलब है मन का व्यायाम, यानी कि मन में जो दुर्गुण आते हैं उनको दूर करना और सद्गुणों को बढ़ाते रहना। तो इस ये जो है सम्यक व्यायाम कहलाता है। इसके अलावा जो है सम्यक स्मृति, सम्यक स्मृति जो है ये इसमें जो है ये सम्यक व्यायाम के लिए विपश्यना नाम के एक उपासना पद्धति पर इन्होंने बल दिया, जो कि जिसका दस दिन का शिविर जो है वो अनेक केंद्रों पे, विपश्यना केंद्रों पर आज भी लगाया जाता है। तो वहाँ पर जो है आत्म केंद्रित होकर व्यक्ति को जो है सिखाया जाता है किस किस प्रकार मन को नियंत्रण में किया जा सकता है। तो सम्यक स्मृति जो है शरीर और चित्त के प्रपंच के प्रति सजग रहते हुए संवेदन संवेदनाओं के अनित्य बोध के आधार पर समता पुष्ट करती है। सम्यक समाधि जो है चित्त को एकाग्र करना, शरीर और चित्त के प्रति सतत जागरूक रहना, इसको बताती है। तो ये तीन जो हैं समाधियाँ हैं, तो जिनका वर्णन जो है यहाँ पे किया गया। तो तीन शील, तीन समाधियाँ, छह हो गए। और इसके बाद है प्रज्ञा। प्रज्ञा जो है ये इसमें मन की शुद्धि करना है। तो ये मन की शुद्धि के लिए उन्होंने जो बताया, एक है पहला है सम्यक संकल्प, यानी कि मन का विचार संकल्प, यानी कि विकल्प सही हो, मन का शुद्धिकरण का संकल्प करना। और एक है सम्यक दृष्टि, यानी कि सम्यक दर्शन, जो वस्तु जैसी है वैसे ही उसके गुण धर्म स्वभाव को देखना, अनित्य बोध दृष्टिगोचर करना। तो बुद्ध मानते थे कि समाज का निर्माण जो है वो इंसानों ने किया है, ना कि ईश्वर ने। इसीलिए क्योंकि इंसानों ने किया, अपने लिए किया है, ईश्वर ने नहीं किया। यानी कि ईश्वर के अस्तित्व को उन्होंने चुनौती दी और उनके ऊपर जो है प्रश्न चिन्ह लगाया कि ईश्वर का अस्तित्व है, जो कि ब्राह्मणवाद के उस समय के विरुद्ध था। तो ब्राह्मणवाद जो है इसके विरुद्ध होने के कारण ब्राह्मण समाज जो है उनसे उस समय का बहुत नाराज़ था और उनके ऊपर इस वजह से उन्होंने कई तरह के आक्षेप भी लगाए। तो उन्होंने राजाओं और गृहपतियों को दयावान और आचरणवान होने की सलाह दी, यानी कि जो समाज को नियंत्रित करने वाले लोग हैं, अगर वो दयावान और अच्छे आचरण करने वाले होंगे तो समाज अपने आप सुधर जाएगा। और व्यक्तिगत प्रयास करके जो है सामाजिक परिवेश को बदला जा सकता है, यानी कि हर व्यक्ति स्वयं को अगर सुधार ले तो पूरा समाज भी सुधर सकता है। तो बुद्ध ने जीवन मृत्यु के चक्र से मुक्ति और आत्मज्ञान और निर्वाण के लिए व्यक्ति केंद्रित हस्तक्षेप और सम्यक कर्म की कल्पना की थी। तो उन्होंने कहा कि जीवन मृत्यु के चक्र से मुक्ति जो है वो और आत्मज्ञान और निर्वाण के लिए व्यक्ति को क्या होना चाहिए, व्यक्ति केंद्रित हस्तक्षेप होना चाहिए और सम्यक कर्म करना चाहिए। निर्वाण का मतलब है अहम और इच्छा का खत्म हो जाना, और इसके लिए जो गृह त्याग करने वाले को दुखों के चक्र का अंत हो सकता है। तो निर्वाण प्राप्ति की ये परिभाषा है। तो बौद्ध परंपरा के अनुसार अपने शिष्यों के लिए उनका अंतिम संदेश ये था कि तुम सब अपने लिए खुद ही ज्योति बनो, क्योंकि तुम्हें खुद ही अपनी मुक्ति का रास्ता ढूंढना है। तो बुद्ध के जो है अनुयायियों की बात करते हैं तो धीरे धीरे बुद्ध बौद्ध धर्म जो है वो बहुत फैल गया और इनके शिष्यों में भारी संख्या में वृद्धि हो गई और उनके संघ की स्थापना की उन्होंने, जहाँ भिक्षु जो हैं धम्म के शिक्षक बन गए थे। धम्म यहाँ पे धर्म से जुड़ा हुआ है, धर्म से के लिए ही धम्म शब्द का बौद्ध में धर्म में इस्तेमाल किया जाता है। तो इनके जो बौद्ध भिक्षु थे उन्हें श्रमण कहा जाता था, जो बहुत ही सादा जीवन व्यतीत करते थे और इतन इनके पास एक जो है कटोरे के अलावा और दैनिक जीवन की कुछ ज़रूरी चीज़ों के अलावा कुछ भी नहीं होता था। तो जीवन यापन की अति आवश्यक चीज़ों के अलावा ये अपने पास कुछ नहीं रखते थे और एक दिन में एक बार उपासकों से जो है ये भोजन दान पाने के लिए एक कटोरा रखते थे, यानी कि दिन में केवल एक बार ही भिक्षा मांगी जा सकती थी, जो एक बार ही भोजन करने के लिए। तो इस तरह से वो सिर्फ अपने पास एक कटोरा ही रखते थे। तो ये दान पर निर्भर थे, इसलिए इनको, क्योंकि दान मांग के खाते थे, भिक्षा लेते थे, इसलिए इनको भिक्षु भी कहा जाता है। अब बौद्ध संघों संघ किस प्रकार के थे? तो शुरू में तो संघ में सिर्फ पुरुष ही सम्मिलित होते थे, पुरुष भिक्षु ही सम्मिलित होते थे। लेकिन जो है आनंद नाम के इनके जो प्रिय शिष्य थे, उन्होंने के प्रयासों से महिलाओं को भी इसमें अनुमति मिल गई और महिलाओं को उन्होंने आनंद ने बुद्ध को समझाकर इसमें महिलाओं को भी संघ में प्रवेश की अनुमति प्राप्त कर ली। तो इस तरह से महिलाएँ भी भिक्षु बन सकती थी। और सबसे पहला जो इनकी भिक्षुनी बनी, वो जो जैसा हमने पहले बताया है, वो थी इनकी उपमाता महाप्रजापति गौतमी। तो ये जो है संघ की पहली भिक्षु की भिक्षुणी बनी थी। तो इनकी ही माता इनकी पहली महिला जो है भिक्षु बनी थी। तो कई उसके बाद तो कई स्त्रियों ने संघ में आई और धम्म जो है यानी कि धर्म की उपदेशिकाएँ यानी कि प्रचारक बन गई और आगे चलकर वे थेरी बनी। थेरी शब्द जो है ये उपदेशिकाएँ थेरी बनती थी और थेरी का मतलब है वे महिलाएँ हैं जिन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया है। और संघों की कार्य प्रणाली कैसी थी इस पर विचार करते हैं। तो बुद्ध के अनुयायी जो थे कई सामाजिक वर्गों से आए थे और ये सामाजिक वर्ग बड़े अमीर गरीब ऊंचे नीचे सब तरह के थे। इनमें राजा, धनवान, गृहपति, सामान्य जन, कर्मकार, दास, शिल्पी सभी लोग शामिल थे, यानी कि हर वर्ग के लोग थे। और लेकिन संघ में आ जाने के बाद ये सभी बराबर के माने जाते थे, क्योंकि भिक्षु और भिक्षुणी बनने के बाद उन्हें अपनी पुरानी पहचान बिल्कुल त्याग देनी पड़ती थी, यहाँ तक कि उनका नाम भी बदल दिया जाता था। यहाँ पे राजा और दास सभी बराबर थे और सबको जो है भिक्षु या भिक्षुणी ही समझा जाता था। उन्हें अपना पुराना नाम तक त्याग देना पड़ता था और नया नाम उनको दिया जाता था। तो संघ का संचालन पद्धति जो थी गणों और संघों की परंपरा पर आधारित थी। जैसा कि गण और उस समय के संघ जो थे, जो आपसी विचार विमर्श के द्वारा किसी भी निर्णय पर पहुँचते थे, उसी आपसी बातचीत के माध्यम से जो है एकमत होने की कोशिश करते थे। अगर वो एकमत नहीं हो सकते थे तो मतदान द्वारा जो है निर्णय लिया जाता था। तो इस तरह से ये प्रणाली जो है संघों में अपनाई जाती थी। तो ये जो है इनका जो था पूरे संघ जो थे पूरी तरह से लोकतांत्रिक व्यवस्था पर थे। और बौद्ध धर्म का प्रसार जो है किस प्रकार हुआ, तो बौद्ध बुद्ध के जीवन काल में ही और उसकी मृत्यु के बाद भी वो बौद्ध धर्म जो है बड़ी तेज़ी से फैला। और इसका कारण यह था कि लोग समकालीन धार्मिक प्रथाओं से बड़े असंतुष्ट थे और ब्राह्मणवादी जो बंधन थे उनसे वो मुक्ति पाना चाहते थे। तो इस तरह से वो उन सामाजिक उलझनों में उलझे हुए थे, उनसे वो मुक्ति चाह रहे थे। तो बौद्ध शिक्षाओं में जन्म के आधार पर श्रेष्ठता के बजाय अच्छे आचरण और मूल्यों के महत्व पर दिया गया और इसमें जो है महिला और पुरुष सभी जो है धर्म के प्रति आकर्षित हुए और दोनों को इसमें स्थान मिला, इसलिए उनका धर्म जो है तेज़ी से फैला। क्योंकि ये ब्राह्मणवाद के विरुद्ध था, इसलिए ब्राह्मणों समाज द्वारा इन पे जो है कई तरह के लक्षण आक्षेप भी लगाए गए। लेकिन इसकी सबसे बड़ी बात ये थी कि ये धर्म जो है कमज़ोर लोगों तक खुद चल के जाते थे और उन्हें करुणामय तरीके से उनसे बातचीत करके उन लोगों के मन को ये उनके उपदेश बहुत भाते थे। इस तरह से बौद्ध धर्म जो है विश्वव्यापी हो गया। तो उम्मीद है ये आपको पाठ जो है खूब अच्छा लगा होगा। इसको देखने के लिए धन्यवाद और अपना आपने कीमती समय दिया। नमस्कार।